तोहाना में जाडियों में मिला एक बाइक जो पूरी तरह से एक सतिगरस्ता है जैसे कि आप वीडियों में देख सकते हैं कि तोहाना के हिसा रोड पर जाडियों में एक बाइक जो है वो पड़ा हुआ दिखाई दिया है पुलिस को सुचना दे दी गई मोके पर 112 नंबर बाइक जो है वो पकड़े गए थे उसके अगले ही दिन जाडियों में ये बाइक मिला है जिस हालत में मोटरसाइकल जाडियों में मिला है उससे संका वेक्ट की जारी है कि यह मोटरसाइकल या तो वारदात में सामिल है या फिर इसको चुरा कर जाडियों में फैंक दिया गय कि वह रूटीन की आदत के साथ अपने खेच जा रहा था तो जाडियों में पड़े मोटसेकल पर नजर पड़ी उसने तुरत हेलप लाइब नंबर पर पुलीस को सुजित किया पुलीस अधिकारी तिलक राज ने बताया कि हमारे पास 612 पर सुचना मिली हिसार रोड पर नहर के पास जाडियों में एक लावारिस मोटसेकल पड़ा हुआ है तब उनकी टीम वहाँ पोची तथा मोटसेकल को कबजे में ले लिया गया है मोटसेकल के दोनों टायर गायव थे उन्होंने बताया कि इस मोटसेकल पर नंबर प्लेट लगी हुई है उसकी ट्रैस की जाएगी यह मोटसेकल चोरी की है या किसी वारदात को अंजाम देकर फैका गया है अबर समय किसी का काम है यह कोज लाय हो ठाके के लिए पार रादा खोल राके है जाजाज़ बिदो गया है मतबह नहीं है वाया है मुट इरका में कागत कापी देख लिए किसके है एक मीन दूती है पाड़ राखी ना पर्ली थार चुर्दी कि लेगे सुचना यह मिली थी कि इस हार रोड पर जाड़ियों अंदर एक लावार इस मोटर सेकल पड़ेवाजिस में ना टायर है ना रिम है इंजन भी खुले हुआ है स्थीति ना जुक है ने चलने की स्थीति में एचर तेई सैफ बासट पिछपन है यह उसका नंबर है इसकी सुच तौना थाना सैर्ट वर्णाम दे दिगए है और इसको ले जागर एमेच सियो या ऐसाच्यो साब के हवाले किया जाएगा अगामी करवाए के लिए तो पता चलेंगे इसके नंबर की ट्रेस की जाएगी मालिक का पता चलने पर यह चलेगा है कोई चोरी का है या को वारदा को अंजाम देके आया है इसका पता इसके नंबर से मालिक का नाम पता होने पर पता के जाएगा यह सार रोड नहरों के पास जाड़ियों में है तो एक लबारी से मोटसेगल पड़ा था मैंने 112 नंबर कॉल किया तो वह आगे 112 नंबर वाले उन्होंने संभाल लिया है मैं रोज की रूटीने में मेरे खेत आना अभी मैं आया तक यह से मेरे निगा पड़ी तो जड़ियों मोटसेगल पड़ा मिलें किस जगे की बात है यह टोहना टोहना रोड टाउन परक के पास पुलिस को सूचना देदी है हां जी प हुटा बड़ा है सब को सब को सब को सब निकाल रखा है नहोंने